चलिए बच्चों, हम लोग अपनी एक्सरसाइज को आगे स्टार्ट करते हैं। जहाँ तक हम लोग ने किया था उसके बाद के हम लोग एक्सरसाइज देखते हैं। क्वेश्चन टू स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कुछ मैजिक वर्ड्स लिखे हैं और बीच में ब्लैंक्स है, इसको हम लोगों को फिल करना है समझते हुए। सबसे पहला जो वर्ड है वो है, इसमें दिया हुआ है S dash R dash Y और ये होगा sorry, S O double R Y, sorry. Sorry मतलब होता है किसी से अगर या हमसे अगर गलती हो जाए तो हम उसको उनसे माफ़ी मांगते हैं, सॉरी बोलते हैं। दूसरा मैजिक वर्ड है यहाँ पे जो लिखा हुआ है पी ई एस लिखा है, बाकी ब्लैंक्स हैं यहाँ पे। तो ये मैजिक वर्ड है हमारा please, P L E A S E, please. Please मतलब होता है कृपया। प्लीज़ मतलब क्या होता है? कृपया। हमें किसी से कोई चीज़ मांगनी होती है तो हम उससे प्लीज़ करते हैं कि प्लीज़ मुझे दे दो या प्लीज़ मेरा ये काम कर दो। नेक्स्ट वर्ड है पार्डन। ये जो वर्ड लिखा हुआ है ये है pardon, P A R D O N, pardon. Pardon word हमका यूज़ हम तब करते हैं अगर हमने किसी, कोई अगर व्यक्ति हमसे कोई बात कह रहा है और हमको सुनाई नहीं पड़ा तो हम कहेंगे उसको पार्डन, मतलब कि आप अपनी बात को रिपीट करिए, फिर से दोहराइए। नेक्स्ट मैजिक वर्ड है जो यहाँ दिया हुआ है वो है W E L C O M E, welcome, मतलब आपका स्वागत है। कोई जब हमें कोई गिफ्ट देता है तो हमें उसको welcome, या कोई हमें thanks करता है जब, तो हमको उसको welcome करना चाहिए, your welcome. जैसे मान लीजिए कि आ, हमने किसी को गिफ्ट दिया, उसने हमको thanks कहा, तो जब वो हमको thanks कहेगा तो हमको बोलना है your welcome. Next exercise है rearrange, rearrange the jumbled words to make meaningful sentences. यहाँ पे जम्बल्ड वर्ड्स दिए हुए हैं, जम्बल्ड वर्ड्स दिए हुए हैं, कोई सेंटेंस नहीं बन रहा है और इसको हमको मीनिंगफुल सेंटेंस में अरेंज करना है। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसको। A letter sent I my father to. तो ये जो सेंटेंस लिखा हुआ है यहाँ पे, ये हमको अरेंज करना है। सबसे पहले हम इसको सब्जेक्ट के साथ अरेंज करेंगे, आई, उसके बाद वर्ब आएगा सेंट, फिर हमने क्या भेजा, अ लेटर भेजा, अ लेटर किसको भेजा, टू my father. तो इसको जब हम अरेंज करेंगे तो ये हो जाएगा I sent a letter to my father. Next sentence है some flowers the son for his mother bought. ये क्या होगा, तो यहाँ सब्जेक्ट से अगेन हम सब्जेक्ट से शुरू करेंगे सबसे पहले।
The sun verb आ जाएगी, क्रिया, बॉट, फिर ये आएगा क्या खरीदा उसने, सम फ्लावर्स, कुछ फ्लावर्स खरीदे उसने, किसके लिए खरीदे, for his mother, for his mother. तो ये हो जाएगा सेंटेंस हमारा, the son bought some flower for his mother, अपनी माँ के लिए उसने कुछ फूल खरीदे। नेक्स्ट है the tree the car hit the with great force. ये क्या होगा, इसका शुरू करते हैं सबसे पहले सब्जेक्ट के साथ, the car, फिर वर्ब आ जाएगी हिट, किसको हिट की, the tree, किसको हिट की, ट्री को हिट की, किस कैसे की, with a great force, with great force मतलब बहुत तेजी के साथ उसने पेड़ को टक्कर मार दी कार ने। नेक्स्ट है slowly his meal ate Ashish. Again जब भी कोई सेंटेंस आता है तो हमको सबसे पहले सब्जेक्ट के साथ शुरू करना होता है, जो करता होता है, जो काम करता है। तो हम यहाँ शुरू करेंगे आशीष से। आशीष ने क्या किया, एट मतलब उसने खा लिया। क्या खाया उसने, हिज मील, अपना खाना, हिज मील, और कैसे खाया, स्लोली। ये एडवर्ब है जो कि खाना खा लिया, कैसे खाया, धीरे धीरे खाया, उसको बता रहा है। नेक्स्ट है celebrate on twenty six January Republic Day we. तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे अगेन सब्जेक्ट के साथ, कर्ता के साथ कि कौन सेलिब्रेट कर रहा है, वी। हम क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, we celebrate, मनाते हैं। क्या मनाते हैं, रिपब्लिक डे मनाते हैं। रिपब्लिक डे कब मनाते हैं, ऑन ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी। तो हम ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी को रिपब्लिक डे मनाते हैं। नेक्स्ट है moves the earth the sun round. सबसे पहले कर्ता, कौन काम कर रहा है, the earth. अर्थ क्या कर रही है, मूव्स, घूम रही है। अर्थ मूव्स राउंड, किसके राउंड घूम रही है, earth moves round the sun. Earth moves round the sun. तो ये हमारे जम्बल्ड सेंटेंसेस थे, उनको हमने उसको अरेंज कर दिया है। चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज देखते हैं हम, question five, read aloud the dialogues between, जो डायलॉग्स हैं, excuse me teacher, may I come in, oh yes please come in. ये कुछ, अ, डायलॉग्स हैं, मतलब मैजिक वर्ड्स ही हैं। एक्सक्यूज मी बोला कि क्या मैं टीचर अंदर आ सकता हूँ, ओ यस हाँ तुम आ सकते हो।
क्वेश्चन एक्सरसाइज फर्स्ट करते हैं हम लोग। You have read read the lesson magic words और ये हमें कुछ क्वेश्चंस नीचे दिए हुए हैं, इनको हमको सॉल्व करना है। कौन से चैप्टर से है? ये चैप्टर है मैजिक वर्ड्स। पहला क्वेश्चन है who asked Meethi Meethi for a notebook. Meethi से नोटबुक किसने मांगी थी? जब हम लोग चैप्टर पढ़े थे मैजिक वर्ड्स तो उसमें था कि मीठी से जो बुक मांगा था वो मांगा था कबीर ने। मीठी से नोटबुक किसने मांगी थी? कबीर ने मांगी थी। तो यहाँ पे हो जाएगा कबीर। पूरा आंसर आपको नहीं अगर आ रहा है तो सिर्फ हम कबीर भी लिख सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे हम लिखेंगे Kabir asked Meethi for a notebook. Second है who forgot to bring the picture book. Picture book लाना कौन भूल गया था? चैप्टर में हमने पढ़ा था कि मीठी ने एकता को अपनी पिक्चर बुक दी थी पढ़ने देखने के लिए, और जब मीठी क्लास में आके एकता से अपनी पिक्चर बुक मांगती है तो एकता बोलती है ओ sorry I have forgotten the book, कि मैं उसको तो अपने घर पे ही भूल गई हूँ। तो बुक कौन भूला था? बुक भूली थी एकता। तो एकता के यहाँ पे हु की जगह हम एकता लिखेंगे और बाकी पूरा आंसर पीछे का वैसे ही रहेगा। Ekta forgot to bring the picture book. Third question है who uprooted the new sapling. Uprooted मतलब होता है उखाड़ देना। सैपलिंग को किसने उखाड़ा था? जो नई, जो पेड़ छोटा सा लगा था बाहर स्कूल में, वो पेड़ किसने उखाड़ा था? तो हम लोगों ने पढ़ा है बुक में, जब ये मैजिक वर्ड्स पढ़ रहे थे उसमें बताया था कि रवि एक लड़का था और रवि ने ही पेड़ को उखाड़ दिया था, जो छोटा सा पेड़ था उसको उखाड़ दिया था। तो आंसर बनेगा Ravi uprooted the new sapling. Sapling का मतलब होता है एक छोटा सा पेड़, जब पौधा होता है छोटा सा उसको सैपलिंग कहते हैं। Who advised Ravi. Ravi को किसने सलाह दी थी कि वो जाके टीचर से माफ़ी मांग लें, टीचर बहुत काइंड होती हैं, बहुत अच्छी होती हैं और वो माफ़ कर देंगी। रवि को किसने सलाह दी थी ये चीज़ की? तो रवि को मीठी ने सलाह दी थी। मीठी एडवाइज्ड रवि, ठीक है, मीठी ने उसको सलाह दिया था रवि को कि रवि तुम जाके मैडम से माफ़ी मांग लो, टीचर से माफ़ी मांग लो। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स आ गए हैं। मैजिक वर्ड्स में ही हम लोग ने जो चैप्टर पढ़ा था उसमें उस चैप्टर को पढ़ के दिमाग में रखते हुए और हमें ये fill in the blanks complete करना है। सबसे पहला है यस्टरडे डैश वॉज एबसेंट। कौन एबसेंट था? कबीर एबसेंट था, तो Kabir. Second dash has a box. यहाँ पे दो ऑप्शन हमको दिया है मीठी और एकता का। तो मीठी के पास बॉक्स था कि एकता के पास? तो आंसर होगा मीठी।
मीठी के पास बॉक्स था। डैश इज़ वेरी काइंड, कौन बहुत काइंड था, टीचर या रवि? तो मीठी ने कहा था कि टीचर बहुत काइंड है, मतलब टीचर बहुत ही अच्छे हैं, वो तुम्हें माफ़ कर देंगे, तो आंसर होगा टीचर। और फोर्थ है डैश हैड ए मिस्टेक, किसने गलती की थी, मीठी ने कि रवि ने? रवि ने मिस्टेक की थी। और क्या गलती की थी रवि ने? उसके, उसने गलती से एक पौधे को उखाड़ दिया था। रवि और टीचर, और क्वेश्चन है वुड फॉरगिव हिम, मतलब कौन तुम्हें माफ़ कर देगा, टीचर या रवि? तो मीठी ने कहा था कि टीचर बहुत अच्छे हैं, वो तुम्हें माफ़ कर देंगे, तो यहाँ पे आएगा टीचर, टीचर तुम्हें माफ़ कर देंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज देखते हैं हम लोग। Fill in the blanks with the help of the hints given in the brackets. यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं हम लोगों को समझने के लिए, और ये सेंटेंसेस को देखते हुए समझते हुए हमें इन वर्ड्स का यूज करना है सही रूप में, इनके सही रूप में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। A dash is near the black board. अब आप देखिए यहाँ पे कि इस वर्ड का सिंगुलर मतलब एक वचन और बहुवचन भरना है। यहाँ पे इज लगा हुआ है, इसका मतलब कि होता है एक, इसका मतलब ये सिंगुलर ही यहाँ आएगा। डस्टर, ये डस्टर ऐसे के ऐसे ही आएगा, ये बहुवचन नहीं बनेगा, प्लूरल नहीं बनेगा। ठीक, नेक्स्ट है dash are red in colour. Are लगा है, इसका मतलब कि बहुत सारे चीजें हैं, कोई प्लूरल है। रोज मतलब होता है एक रोज, इसका मतलब यहाँ आर लिखा है, इसका मतलब इसको हमको प्लूरल बनाना है, रोजेज, तो इसको कर देंगे हम roses are red in colour. Next है four dash are in classroom. फिर आप देखिए यहाँ पे आर लगा है, इसका मतलब कि प्लूरल है, ये सिंगुलर हमको नहीं रखना है, तो यहाँ क्या हो जाएगा बेंचेस, ई एस लगा देंगे तो ये प्लूरल बन गया। और फोर, फोर मतलब चार, तो चार है, इसका मतलब बहुवचन है, बहुत सारे हैं, एक से ज्यादा चीज है, तो बेंचेस। नेक्स्ट है ten dash are on the truck. Truck के ऊपर दस ये रखे हुए हैं लॉग, लॉग का मतलब होता है लकड़ी के लट्ठे, तो दस मतलब एक से ज्यादा, इसलिए इसका हमें प्लूरल बनाना है, तो ये हो जाएगा L O G S logs. Next है my dash is blue in colour, मेरी डैश ब्लू कलर की है जैकेट। अब यहाँ देखिए इज लगा हुआ है ना, इसका मतलब ये सिंगुलर है, इसका मतलब ये सीधे के सीधे जैकेट ऐसे ही आ जाएगा, इसको हमें प्लूरल नहीं बनाना है।
नेक्स्ट है मंकी ईट्स अ डैश, यहाँ लिखा है बनाना। अब मंकी ईट्स, यहाँ पे क्या लगा है? अ अ मतलब एक। तो मंकी ने एक बनाना खाया, इसका मतलब ये सिंगुलर ही है, इस ये प्लूरल नहीं है, इसीलिए हमें इसे सिंगुलर ही रखना है। मतलब हमें इसमें एस और एस नहीं लगाना है। ट्वेल्व, बारह, ट्वेल्व डैश अम्ब्रेला दे रखा है इसमें, आर इन द शॉप मतलब बारह अम्ब्रेला शॉप में है। यहाँ बारह लिखा मतलब एक से ज़्यादा, इसका मतलब हमें क्या करना है, इसको प्लूरल बनाना है और यहाँ आर भी लगा हुआ है, तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, umbrellas, U M B R E double L A S, umbrellas हो जाएगा। ठीक है, तो ये प्लूरल और सिंगुलर देखते हुए हमें यहाँ लगाना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है make sentences using the words. यहाँ जो वर्ड्स दिए हुए हैं इसको देखते हुए हमें सेंटेंसेस बनाना है। सबसे पहले है वर्ड, सबसे पहले वर्ड है प्लीज़। प्लीज़ को लेते हुए हमें एक सेंटेंस बनाना है, तो हम बना सकते हैं please give me your pen, कृपया मुझे अपनी पेन दे दो। ठीक, पार्डन, पार्डन मतलब हमको सुनाई नहीं पड़ा, तो प्लीज़, तो हम इसमें सेंटेंस बना सकते हैं पार्डन प्लीज़ रिपीट, कि मुझे सुनाई नहीं पड़ा, प्लीज़ रिपीट। रिपीट का मतलब दोबारा बोल दीजिए। एक्सक्यूज़ मी, नेक्स्ट है एक्सक्यूज़ मी। तो एक्सक्यूज़ मी बोलते हैं हम किसी का ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए या किसी से थोड़ी देर के क्षमा या वैसे मांगने के लिए, तो इसमें हो जाएगा excuse me let me go first, कि प्लीज़ कृपया मुझे पहले जाने दीजिए, एक्सक्यूज़ मी बोल के, और हम बाहर, हम पहले चले जाएं। नेक्स्ट है थैंक यू। तो थैंक यू हम बोलते हैं किसी, किसी ने हमको कुछ चीज़ दिया उसके लिए, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं thank you for your gift, आपके गिफ्ट के लिए thanks, thank you for your gift. Next word है सॉरी। सॉरी को बोलते हैं हम माफ़ी मांगने के लिए, तो हम यहाँ कह सकते हैं सॉरी फॉर द लेट, कि लेट हो गया उसके लिए सॉरी। ठीक, नेक्स्ट है make sentences using the names of colours. यहाँ पे कुछ कलर्स के नाम दिए हुए हैं और इन कलर्स के नाम को देखते हुए हमें सेंटेंस बनाने हैं, तो हम छोटे-छोटे सेंटेंस बना सकते हैं, जैसे हर frock is red. Red colour मतलब लाल, उसकी फ्रॉक लाल रंग की है। Brown, this bag is of brown colour, ये बैग ब्राउन कलर का है। नेक्स्ट है पिंक, गुलाबी, तो इसमें हम लिख सकते हैं आई लाइक पिंक कलर, मुझे पिंक कलर बहुत पसंद है। Green, trees are green in colour, trees जो होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं। और लास्ट है ब्लैक, तो हम लिख सकते हैं वी हैव ब्लैक हेयर्स, हमारे सब ज़्यादातर हम लोगों के पास क्या होते हैं, ब्लैक हेयर्स होते हैं। तो ये कुछ कलर्स थे जिसको यूज़ करते हुए हमें सेंटेंस बनाने थे।